lucknow से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। lucknow में यानी उत्तर प्रदेश में आज investors summit का शुभारंभ होगा और खुद पीएम मोदी इस समिट का शुभारंभ करेंगे। आपको बता दें, देश और प्रदेश के विकास का आज खाका रखेंगे मंत्री। चालीस देशों के चार सौ विदेशी डेलीगेट्स इस समिट में शामिल होंगे। और इसी के साथ एक बड़ा अपडेट आ रहा है, सीएम आवास से मुख्यमंत्री पीएम को पीएम की अगवानी के लिए पहुंच गए हैं, उनके स्वागत के लिए एयरपोर्ट पहुंच गए हैं। तो इस वक्त का बड़ा अपडेट हम आपको दे रहे हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री जो है अपने आवास से निकल चुके हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत खुद मुख्यमंत्री करेंगे। और इसी के साथ इस खबर पे ज्यादा जानकारी देने के लिए हमारे संवाददाता अविनाश हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अविनाश, उत्तर प्रदेश के लिए आज ऐतिहासिक दिन है, investors summit का शुभारंभ है आज और मुख्यमंत्री निकल चुके हैं पीएम के अगवानी के लिए, क्या कुछ अपडेट्स है?
जी स्मिता, बिल्कुल जिस तरीके से उत्तर प्रदेश का ये सबसे बड़ा ऐतिहासिक दिन है जिसमें सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट होने जा रहा है। अभी थोड़ी देर पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने सीएम आवास से निकलकर एयरपोर्ट पर गए हैं और प्रधानमंत्री का स्वागत करेंगे। प्रधानमंत्री दस बजे investors summit का जहां स्थल है वहां पहुंचेंगे और प्रधानमंत्री लगभग दो घंटे lucknow में रहेंगे और दो घंटे में लगभग जो बड़े उद्योगपति हैं सबसे मुलाकात करेंगे और उनका अपने उनके सामने खर्च खाका रखा जाएगा investors summit को लेकर, उस पर मंथन होगा। जी
जी अविनाश, मेहमानों को लेकर क्या अपडेट्स है? जो भी विदेशी मेहमान उत्तर प्रदेश आने वाले थे वो अब तक आ चुके हैं क्या, और क्या कुछ अपडेट्स है?
जी बिल्कुल, जो विदेश से निवेश निवेश लाने के लिए यूपी के सरकार के मंत्री गए थे, अब यूपी के जो विदेश के जो निवेशक हैं वो यूपी में आ चुके हैं, राजधानी lucknow में है, वो कार्यक्रम स्थल पर मौजूद हैं और अभी प्रधानमंत्री की मौजूदगी में जो भी निवेशक हैं, बड़े उद्योगपति हैं, सभी प्रधानमंत्री की अगुवाई में मुलाकात करेंगे और अपने खाका रखेंगे कार्यक्रम को लेकर और कि क्या उद्योग और व्यापार पर चर्चा करेंगे। जी
जी बिल्कुल अविनाश, खबरें ये भी आ रही है कि मुकेश अंबानी का आगमन भी हो चुका है उत्तर प्रदेश में और मुकेश अंबानी अपने आप में एक बहुत बड़ी शख्सियत है, बहुत बड़ा नाम है। तो मुकेश अंबानी का उत्तर प्रदेश में आना मतलब कह सकते हैं कि बहुत बड़ी सौगात ये ला सकता है।
जी बिल्कुल, सौगात के हिसाब से देखा जाए तो जिस तरह से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा ये ऐतिहासिक दिन है आज, क्योंकि सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट होने जा रहा है। मुकेश अंबानी भी उद्योगपति हैं जो यहाँ मौजूद रहेंगे और बड़े कई उद्योगपति हैं वह भी यहाँ पे मौजूद रहेंगे। तो जिस तरीके से विकास को लेकर जो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का वन ट्रिलियन मिलियन ट्रिलियन का डॉलर का सपना था, वो कहीं ना कहीं योगी आदित्यनाथ पूरा करते हुए आज विकास की जो योजनाएं थी जिसपे लोग हमेशा चर्चा करते रहते हैं, तो आज व्यापार को लेकर जो उद्योग है, जो रोजगारी है, उन सभी मुद्दों पे आज बैठक हुई, कार्यक्रम स्थल पर बैठक करेंगे प्रधानमंत्री और निवेश को लेकर लगातार चर्चा करेंगे। और जिस तरीके से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का जो सपना था वन ट्रिलियन डॉलर का, वो आज पूरा होगा। जी
जी बिल्कुल, साथ ही मुख्यमंत्री के साथ साथ जनता का भी सपना हम कह सकते हैं कि पूरा होगा। जनता में किस प्रकार का जोश और उत्साह नजर आ रहा है?
तो जी बिल्कुल, जिस तरीके से पूरे प्रदेश के जो बेरोजगार युवा थे उनकी निगाहें रोजगार पर टिकी हुई थी, उस, उसको देखते हुए योगी आदित्यनाथ ने जिस तरीके से विकास को लेकर और विकास को लेकर और निवेश को लेकर यूपी में एक investors summit का कार्यक्रम बनाया था, आयोजन किया था, उसको लेकर आज जिस तरीके से इन्वेस्टर्स आएंगे और पच्चीस लाख करोड़ का सबसे बड़ा ये इन्वेस्ट होने जा रहा है यूपी में, तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से देखा जाए जो investors summit में इन्वेस्ट होगा उससे यूपी की जो बेरोजगारी है वो कहीं ना कहीं दूर होगी। जी
जी बिल्कुल अविनाश, और सुरक्षा के किस तरह के इंतजाम किए गए? हम तस्वीरों में देख सकते हैं कि जगह जगह तैनात है पुलिसकर्मी, और इसके अलावा क्या कुछ खास इंतजाम किए गए हैं खासकर सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए?
हाँ जी बिल्कुल, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगमन पर अगर बात की जाए सुरक्षा व्यवस्था की, सुरक्षा व्यवस्था पूरी तरीके से मुस्तैद है। सी आर पी एफ की टीम और पुलिस के जवान जगह जगह चौराहों पर राजधानी lucknow के मौजूद हैं और ड्रोन के ड्रोन कैमरे की नजर से पूरी नजर रखी जा रही है। अगर बात की जाए स्वागत की तो तरह तरह के नृत्य के आयोजन किए गए हैं और पूरे चौराहों को सजाया गया है। तो प्रधानमंत्री के स्वागत के लिए जिस तरीके से चौराहों को सजाया गया है और प्रदर्शनी लगाई गई है नृत्य के तरह के तरह के, तो ये एक प्रधानमंत्री जी के स्वागत के लिए तैयार है lucknow. जी
जी बिल्कुल अविनाश, आज ऐतिहासिक दिन है उत्तर प्रदेश के लिए और योगी सरकार का जो सपना था उत्तर प्रदेश की इकोनॉमी को वन ट्रिलियन बनाने का, तो क्या लग रहा है कि आज इस investors summit में ये सपना साकार हो पाएगा?
जी जी बिल्कुल, प्रधानमंत्री की मौजूदगी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राजधानी lucknow में दो घंटे रहेंगे और दो घंटे में कई बड़े उद्योगपतियों से बात करेंगे और चौंतीस सत्र में यूपी के विकास पर चर्चा होगी, जिसमें आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में दस सत्र की बात होगी, चर्चा होगी जिस पर और यूपी में जिस तरीके से बेरोजगारी थी उसको लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और क्या यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जो सपना देखा था कहीं ना कहीं वो पूरी तरीके से पूरा होने जा रहा है। जी
सरकार ने इस बार जो है समिट को लेकर किन किन सेक्टर पे फोकस किया है, मतलब कौन से सेक्टर पर इस बार ज्यादा फोकस है?
हाँ जी बिल्कुल, अगर बात की जाए सेक्टर की तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सभी सेक्टरों का ध्यान में रखते हुए महिंद्रा के भी उद्योगपति आएंगे, मुकेश अंबानी भी आएंगे, तमाम तरीके के जो निवेश को लाने के लिए जो कवायद शुरू की थी उसको लेकर सभी सेक्टरों पर विशेष ध्यान रखा गया है। औद्योगिक विकास मंत्री नंद गोपाल नंदी लगातार इसकी शुरू से ही मॉनिटरिंग कर रहे हैं और देश के देश के कई जनपदों में और कई जिलों में भी इसका आयोजन होगा और बड़े शहरों से भी इन्वेस्टर लोग आए हैं। तो पच्चीस लाख करोड़ का जो इन्वेस्टमेंट है उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से होगा तो बेरोजगारी कहीं ना कहीं पूरी तरीके से दूर होगी। जी
युवाओं में भी खासा उत्साह नजर आ रहा होगा क्योंकि उनको भी बहुत उम्मीदें हैं कि इस समिट से उन्हें भी रोजगार के अलग अलग जो है साधन मिलेंगे।
जी बिल्कुल, जैसा कि पहले मैंने आपको बताया कि उत्तर प्रदेश के जो बेरोजगार युवा थे उनकी निगाहें भी प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर टिकी हुई थी कि, कि जिस तरीके से बेरोजगारी को लेकर लगातार सवाल उठते रहते थे, तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बेरोजगारी को देखते हुए जिस तरीके से जो उनका वन ट्रिलियन डॉलर का सपना था वो कहीं ना कहीं उसको पूरा भी कर रहे हैं और, और, और जो जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में निवेश होने जा रहा है तो इसका बेरोजगारी पे काफी असर पड़ेगा। जी
जी अविनाश, खबरें तो ये भी आ रही है कि बड़े जिलों पे फोकस करने के साथ साथ सरकार जो है पचहत्तर जिलों पर भी इनका फोकस है, तो कौन से ऐसे विशेष जिले हैं जहां पर ज्यादा इन्वेस्टमेंट मतलब हो सकता है, सरकार के नजरों में कौन से ऐसे जिले खास हैं?
जी बिल्कुल, जिस तरीके से एमकेएन की टीम ने जब उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य से बात किया था तो उनका सीधे साफ तौर पर यही कहना था कि जो निवेश आएगा तो भाई एक जिले में, राजधानी lucknow में तो निवेश होगा नहीं, तो जो उत्तर प्रदेश के कई जनपद हैं वहां पे निवेश होगा ताकि जो जनपदों की बेरोजगारी है उसको भी दूर किया जाए। तो ये जो investors summit का जो जिस तरीके से पचास लाख पच्चीस लाख करोड़ का जो इन्वेस्टमेंट होगा तो उत्तर प्रदेश के सभी जनपदों में होगा और जनपद उत्तर प्रदेश जिस तरीके से विकास करेगा तो विकास की तरफ उत्तर प्रदेश के जो युवा है उनकी निगाहें हैं। जी
जी चलिए, बहुत बहुत चलिए, निवेश नीति क्या है, क्या निवेश नीतियां बनाई गई है? जाहिर सी बात है इतना बड़ा निवेश होने वाला है तो उसके लिए नीतियां अलग अलग तौर पर बनाई गई होगी, तो क्या विशेष निवेश नीतियां इस बार देखी जा रही है?
हाँ, जिस तरीके से निवेश को लेकर जो रणनीति बनाई गई, रणनीति शुरू से ही बनाई गई है। उत्तर प्रदेश के जितने भी मंत्री थे वो लगातार रणनीति पे काम कर रहे हैं और आज वो दिन है, वो ऐतिहासिक पल है जब investors summit का कार्यक्रम स्थल पे इन्वेस्टर आए हैं लोगों से और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में उनसे बातचीत की जाएगी इन्वेस्टमेंट को लेकर। और जिस तरीके से बेरोजगारी है, जो राजधानी lucknow है, आगरा है, तमाम ऐसे बड़े जो जिले हैं, जनपद हैं, वहां पर इन्वेस्टमेंट जो होगा उसको लेकर रणनीति बनेगी, उसके बाद कार्यक्रम में बातचीत होगी। जी
जी बिल्कुल, जैसे कि हमने पहले भी चर्चा की कि बड़े बड़े उद्योगपति जैसे कि अंबानी का आगमन यहाँ पर हो चुका है, इसी के साथ अलग अलग खुद हमारे देश के भी उद्योगपति यहाँ पर आए हैं, ना ही केवल विदेश से मगर देश के उद्योगपतियों का भी आगमन लगातार यहाँ जारी है। तो क्या लगता है कि कौन से उद्योगपति किस सेक्टर पे ज्यादा फोकस्ड है इस बार?
जी बिल्कुल, जिस तरीके से जिस तरीके से बात किया जाए जिस तरीके से आ, बात किया जाए मुकेश अंबानी यहाँ पे आए हुए हैं और भी बड़े जो उद्योगपति हैं वो भी आए हुए हैं और लगातार जिस तरीके से जो उद्योग को लेकर जो चर्चा, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मुंबई गए थे, इन्वेस्टर्स उद्योगपतियों से बातचीत की है, तो फिल्म सिटी को लेकर भी तरीके से बात हुई है और भी कई ऐसे व्यापार के लिए जो बातचीत हुई उद्योगपतियों से, तो सीएम सीएम योगी आदित्यनाथ जिस तरीके से व्यापार और उद्योग को बात कर रहे हैं तो उत्तर प्रदेश में कहीं ना कहीं सभी उद्योगपति निवेश करने के लिए एग्री हैं।
पर्यटन के हब में भी जो सरकार है उत्तर प्रदेश को पेश कर रही है, पर्यटन सांस्कृतिक संस्कृति के मद्देनजर से हम देखें तो संस्कृति को भी उठाने का पूरा प्रयास सरकार के द्वारा किया जा रहा है, तो इससे कितना फायदा होगा निवेश में?
जी बिल्कुल, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में पर्यटन को लेकर जिस तरीके से उत्तर प्रदेश सरकार बढ़ावा दे रही है, पर्यटन मंत्री जयवीर सिंह भी जिस तरीके से पर्यटन को लेकर गंभीर रहते हैं, तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से पर्यटन के मामले में उत्तर प्रदेश सरकार गंभीर है और पर्यटन को बढ़ावा दे रही है, अभी नाइट सफारी भी राजधानी lucknow में बनने जा रहा है, तो कहीं ना कहीं जो बेरोजगारी है उस पर असर पड़ेगा और बेरोजगारी कहीं ना कहीं जो पर्यटन के स्थल जब बढ़ाए जाएंगे तो उससे उस उस पर बेरोजगारी दूर होगी कहीं ना कहीं। जी।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी साझा करने के लिए। तो बड़ा अपडेट आपको उत्तर प्रदेश से हमारे संवाददाता ने दिया, जहां सीएम जो है प्रधानमंत्री के आगवानी के लिए निकल चुके हैं और तस्वीरें हम आपको लगातार बता रहे हैं। अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको तस्वीर बताई जहां मुकेश अंबानी जो है lucknow पहुंच गए। साथ ही देश के बड़े बड़े उद्योगपति भी इस समिट में शामिल होंगे। इसके साथ ही विदेश से भी कई बड़े बड़े उद्योगपति निवेश के लिए समिट में हिस्सा लेने के लिए उत्तर प्रदेश आ चुके हैं। तो बड़ा अपडेट आपको हम MKNNEWS के जरिए दे रहे हैं। आज उत्तर प्रदेश के लिए ऐतिहासिक दिन है क्योंकि investors summit का शुभारंभ आज होने वाला है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस समिट का शुभारंभ करेंगे और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का जो सपना है उत्तर प्रदेश की इकोनॉमी को वन ट्रिलियन बनाने का, तो वो भी कहीं ना कहीं आज पूरा होते नजर आ रहा है, साकार होते नजर आ रहा है। तो बड़ी खबर आपको उत्तर प्रदेश से बता रहे हैं, investors summit का शुभारंभ जल्द ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों होगा। दस बजे के लगभग जो है प्रधानमंत्री इसका शुभारंभ करेंगे और साथ ही कई बड़े बड़े उद्योगपति यहाँ पर शामिल हो चुके हैं। बात करें अंबानी की, उनके जैसे कई उद्योगपति उत्तर प्रदेश की धरती पर उन्होंने शिरकत कर ली है।